हेलो एवरिवन लेर्थ रेजुकेशन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और चलिए आज मैं आपको जो है जो आपका पेपर पूछा हुआ था अभी जो आपने एक्जाम दी थी जो पेपर आपका इंसल हो गया था तो इसमें जो आठ क्योशन आये थे किस टाइप क पूछे गया थे वह हम डिसकस कर लेते हैं हाला कि ऐसा नहीं है कि जैसे किशन पूछे गया थे वैसे वापस से पूछे जाएंगे अब पेटन चेंज होगा 90 परसेंट तो पैटन चेंज होगा तो अब चेंज पेटन में क्या आता है यह डिपैंड करता है बाकि यह कि इसने करनी रखा है लेकिन में बताता हूं इसमें a dm क्या है इसेंड on ceremony यह इसका एक idiom है अब स्टेंड on ceremony का मतलब जो होता है वह यहाँ पर क्या होता है टू बिहेव इन फॉर्मल मतलब की फॉर्मल वे में बिहेव करना जैसे माल लिजे कि कोई आदमी है और वो कहीं अपन जैसे ऑफिस में खड़े हैं और वो सही तरीके से बिहेव नहीं कर रहा है आपके सामने तो आप उसको इंगलेश में बोल सकते हैं कि प्लीज स्टेंड ओन सेरेमोनी तो आप जब ऐ जाएगा भी फॉर्मल तो यह इसका इमिन इन्हा पर होता है इसका इसका सिनोनिम है कभी आ जाये तो आप ध्यान रखना ठीक है वेल अडिक्शन का मतलब वही सेम होता है ठीक है एक तरह से डिगनिटी फॉर्मलेटी मतलब फॉर्मल तो इस टाइप के मौहवरे होते हैं इ कि यह सब्सक्राइब करता है आपको लगता है कि मैं रिसेक्ट करता हूं तो वह मतलब इसका मतलब इसका मतलब होता है कि कि रिस्पेट करें because you deserve it क्योंकि आप उसे deserve करते हैं तो यह होते हैं इडियम तो इस टाइप का क्यूशन एक पुछा गया था अगला प्रशन देखते हैं अगला क्या है आफ्टर लेंदी argument all of us reached a consensus अब देखिए क्योशन अच्छा बहुत साइब लोग मुझे बोल रहते हैं कि जब मैं क्योशन कर वह था थे सर इतने easy नहीं आते हैं और ऐसा है वैसा है तो देखिए यह question कोई tough नहीं है easy question है जैसे consensus अब मान लीजिए कि मुझे समझ में नहीं आता है कि consensus का मतलब क्या होता है हाला कि consensus का meaning बहुत easy है लेकिन यहाँ पर देखिए after a lengthy argument मतलब कि जो argument था जो बहस थी वो बहुत ही lengthy थी और all of us reached a consensus तो उसके बाद में हम consensus पर पहुँचे तो consensus का मतलब finally क्या हुआ यहाँ पर consensus का मतलब होता है agreement हम agreement पर यहाँ पर पहुँचे इसके और भी synonym है जैसे consensus का मतलब होता है harmony ठीक है consensus का मतलब इसके अलावा होता है accord यह इसके synonym है तो consensus का मतलब होता है यहाँ पर क्या agreement ठीक है तो चलिए दो तो थोड़ा से वोड़ा कोशयों आ गए तीसरा प्रशन देखते हैं अब तीसरा क्या है इसमें कि यह एक्सेप्शन के착 तो यहाँ पर प्रेडिक्टेड इन एक्सेप्शन ओफ एमिनिमम फॉर पर्चन तो यह एक प्रिपोजिशन का क्योशन है जिसमें आपको पता हुना चाहिए कि प्रेडिक्टेड के साथ में इन आता है अगला प्रशन देखते हैं देखिए क्योशन नंबर चार क्या बोल रह ठीक है तो ऐसे में बोलूँ है कि I was disappointed मैं थोड़ा सा busy था I was busy मैं nervous हो गया था I was nervous तो यह इस प्रकार से वोज प्लस वर्ब की थर्ड़ फॉर्म हाला कि वह वर्ब की थर्ड़ फॉर्म नहीं है वह एडजेक्टिव का काम कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर ही वोज अब बहु मुझे बोलना पड़ेगा I am surprised तो यह आपका कौन सा फॉर्म हो गया एडजेक्टिव फॉर्म तो इसी प्रकार से यहाँ पर he was disappointed वो disappointed हो गया कब हो गया वेन ही डिद नॉट वोन अब समझेगा बात को यह option हो गया गलत क्यों पूछो क्यों क्योंकि डिड के बाद में हमेश अब अगला प्रशन हम देखते हैं अब अगला प्रशन है this is the time to raise such question इस type की question को उठाने का जो time था वो बिलकुल भी नहीं था और यहाँ पर बिलकुल भी नहीं के लिए आएगा scarcely इस के बाद अगला प्रशन को आप बीना पड़े सौल कर सकते हैं पूछिए कैसे लाज़ली ट्रीलेस आइसलेस यहां पर एक plural noun है और plural noun के बाद में वर्ब जो है वह singular कैसे आएगी singular कैसे आएगी singular कैसे आएगी मतलब यह option गया यह गया यह गया तो बचा क्या आर तो इसलिए इसका सही जवाब है अगला देखते हैं अब देखिए यह question जो है इसमें यह पूछ रहा है ऐसा कि out of the following four options choose the incorrect sentence मतलब इसमें आपको क्या करना है कि जो incorrect sentence है उसे यहाँ पर करेंगे देखिए बहुत सब्सक्राइब दे रखें तो अब अगर आपकी grammar देखिए जो हम grammar पूरी पढ़ते ना एक एक चीज उसका फाइदा आपको यहाँ पर मिलेगा कैसे मिलेगा देखिए how many food? अब मुझे तो यहीं से पकड में आगया मुझे आगय जाने की आवशक्ता नहीं है अब बताइए how many food होता है क्या? many कहां लगता है? many वहाँ पे लगता है जब noun होता है plural और यह बोल रहा है कि how many food? तो how many food कैसे होगा? हाव मच फूड जरूर होगा तो मैनी की जगे यहाँ पर आएगा मच इसका मतलब कि यह पहला ही गलत है तो मुझे यह बाकी के चार देखने के आवशकता नहीं है क्योंकि मैं 100% कंफर्म हूं कि हाव मैनी फूड कभी नहीं होता है हाव मच फूड होता है तो यह इजी वह में इस्टुएंट को यह भी समझने आता है कि PQRS में करना क्या है मैं बताता हूं आपको करना क्या है इसमें क्या है कि पहला सेंटेंस जो आप देख रहे हैं और छटा सेंटेंस यह रहेगा फिक्स मतलब पहला पहले की जगे आएगा और छटा छटे की जगे आएगा अब जो बचे हैं बीच के PQRS, तो यह जो PQRS है न, यह अपने को सही करम में जमाने हैं, तो पहला प्रशन देखिए, देखते हैं, पहला sentence, an octopus, मतलब यहां से आप theme जमाईएगा, कि theme क्या है, तो इसकी जो theme है, वो है octopus, तो यह octopus की बात कर रहा है, octopus क्या है, एक fool है, तो यह न, octopus appears to be just a huge head with eight long fearful arms, है न, octopus नहीं, fool नहीं है, octopus एक तो वो, जैसे क्या बोलतो, उसको केकड़ा या ऐसा कुछ होता है, octopus, है न, तो वो उसकी बात कर रहा है, यह मुझे यहां से पता चला, कि fearful arms, arms का मतलब होता है, उसकी ऐसी भुजाएं होती है, fearful, है न, ऐसे, डराव होनी, और with eight long, और कितनी होती है, आठ, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, ऐसे, तो यह उसकी बात कर रहा है, अब यह sentence fix है, अब इसके बाद आपको क्या करना है, तो एक देखिए, अब मैं यहां से समझाने की कोशिश करता हूँ, अगर मैं अगला sentence यहां पर उ अब बात करेंगे, हैट से, हैट से शुरू करेंगे, तो पहले की बार डारेक्ट आएगा, क्यूं, तो क्यूं मैं क्या आ जाएगा, कि इस हेड, उसका जो सर है, इस सॉफ्ट, बहुत सॉफ्ट होता है, लाइक रबर, रबर के जैसे, इस आइस, और उसकी जो आखें होती ह इस्टिक आउट, अब अगर आप लोग कहते हो कि सर, हमें तो इतनी हिंदी करने नहीं आती है, तो आप यह भी मत बूलना, कि आप में इंग्लिश लिट्रेचर करके बेठे हैं, है ना, यह बात हमेशा ध्यान रहे, बात कड़वी है, पर सच है, कि में इंग्लिश लिट्र तो इतना तो examiner को बनता है, कि वो आप से पूछे, ठीक है, तो यहाँ पर आप excuses नहीं दे सकते हैं, कि सर, हमें इतनी English करते नहीं आती है, तो यह फिर वो एक तरह से अपनी तोहीन हो जाएगी, कि हम लोग Master of Arts है, है ना, तो आप समझ सकते हैं, तो मैं बात को आगे बढ़ और उसके जो आखें, इस तरह से स्टिक्ट है, कि वो सब तरफ से देख सकता है, तो अब अगला हम लेंगे Q, अब मान लो आपने Q ले लिया अगला, और आपको समझ में आगे कि यह फाइनली आना है, तो यह दो आप्शन ऑटोमेटिक कड़ गए यहां से, अब बचा दो, बचे दो, है ना, अब Q के बाद में आपको देखो, एक और और तो पकड़ना पड़ेगा, जो कि P 100% आएगा, तो इसका मतलब अगर Q आगे तो P उसने ही दिया है दो में, इस माउथ के बारे हम बात करेगा हो, है ना, अब खास बात ही है कि इसमें S, R आएगा, मतलब पहल आएगा, R, तो R आगया, तो मतलब चोथा ओप्शन सही हो गया, इट है पावरफुल जास, मतलब पूरे उसी के बारे में, पूरी बात खतम करके, और फिर हम लॉंग आर्म और है डबल जो भी है, इसको पकड़ेंगे, तो इस प्रकार से आप PQRS के क्योश्चन को सॉल करे है, ठीक है, चलिए, अब मैं आपको मेट्स भी इसमें कवर करवा दूँगा, जितना जितना आपका मेट्स जो आ रहा है, उसमें जो पेपर में, आपका मेट्स होता है, आर्दस नंबर का, तो वो जैसे अभी मैंने एक टाइम और वर्क का वीडियो बनाया था, वो आप द है ना, कोशिश हमारी तरफ से पूरी है, बस आप थोड़ी से मेनत करें, है ना, और ये excuses वगेरा सब छोड़ें कि मुझे काम पर जाना रहता है, मुझे यह है, अभी एक मैना मिला है आपको, किसी भी तरीके से इस exam को अपने को निकालना है, ठीक है, जितनी भी मेनत करनी पड़े, हम आपके साथ तैयार है, और और एक और बात, इस जो वीडियो की नीचे आप ज्यादा से ज्यादा मात्रा में कमेंट जरूर करें, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे, है ना, और आप कुछ कहना चाते हैं, मतलब आपको किसर ऐसा वेसा करवाना है, तो अ अगरता है, एक और ओनलाइन जो क्लास है, ग्रामर की वो भी चल रही है, ठीक है, जो लोग बिल्कुल बहुत जादा कम जो और तो वो ओनलाइन ग्रामर की क्लास को जोइन कर सकते हैं, तो उसके लिए मुझे इस नंबर पे आपको क्या करना है, मैसेज करना पड़ेगा, व लेन क्लास की फीस है पंदरा सो रुपे मात्र चीक है चलिए तो मिलते हैं हम नेक्स वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद